तो आज आपको दो मेर्ट में बताने वाला हूँ कि लेटाप के अंदर क्या लगा रहता है और किसको क्या करते हैं जैसे नॉर्मल से आपको जनकारी देता हूँ जिससे आप अगर फर्स टाइम लेटाप देख रहे हैं और उसके अंदर का आपको नहीं पता है तो आप देख सकते हैं इस वीडियो में complete कुछ जनकारी बताएं तो वीडियो को complete देखिएगा और वीडियो को बिल्कुल इसी पना करें क्योंकि छोटी-छोटी पाइंट इसमें हम बताएंगे जिसको आपको ध्यान से समझना होगा तो चलिए यहां पर इक एक एक्सेस मिमोरी जो आपका रहता है यहीं पर लगारहता है इसको आप यहां से क्या पहर similar लगा भी सकते और शाथ में यहां पर से द्यान से देखेंगे तो यह है आपका v-lain डा-v-lan का मतलब है जो आपका प्रोसेसर हो और यहार रोम हो तो यह दोनों जब हीटिंग होते हैं तो इन दोनों को नॉर्मल टंपरेचर पे करने के लिए यहां पे पूलिंग फैन लगाया जाता है जो कि इस तरीके से चलता है और यहां से लगता है display slot जो आपका laptop में display लगती इसी slot में लगता है और शाथ में इस side देखेंगे तो यह है telephone card और यह है CMOS यानि CMOS बैटरी जो होती है इसके अंदर रखता है इससे क्या होता है कि आपका जो system होता है proper तरीके से आपका date time manage करता है यहाँ पे देख सकते हैं CMOS है और शाथ में और कुछ चीजे दिखाते हैं यहां पर अगर आप ध्यान से देखेंगे यहां पर देखेंगे तो यहां पर आपका processor लगा रहता है यानि CPU लगा रहता है और यहां पर आपका रोम लगा रहता है तो यह कुछ चीजे ऐसे हैं जो बेसिक तरीके से आपको पता होना चाहिए अगर आप फर्स टाइम नॉर्मल तरीके से देखे होंगे लेप्टाप के अंदर लगा क्या रहता है तो आई होप आपको कंप्लिट समझ में आ गया होगा एक कुछ बेसिक सी ज असक्राइब करिए है और लाइक करें थैंक्स पर वाचिंग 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 अगा अगा झाल झाल